नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर मैंने kotak mahindra bank share का टू आवर टाइम फ्रेम का चार्ट ओपन किया है और यहाँ पर आप देखो, ये share हमें कई दिनों से सिर्फ एक ही रेंज में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। इस share में ना तो कोई धमाकेदार तेज़ी आई है, ना तो कोई बहुत बड़ी गिरावट आई है। तो आज के वीडियो में हम करने वाले हैं kotak mahindra bank share का technical analysis और देखेंगे कि इस share में धमाकेदार तेज़ी कब आएगी, क्या इस share में यहाँ से कोई बड़ी गिरावट आ सकती है, इस share को अभी हमें बाय करना चाहिए या फिर सेल करना चाहिए, और अंत में हम देखेंगे कि इस share में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर बात आती है इस share में सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो इस share में 1700 रुपीज़ का लेवल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो इस share ने इस जोन में सपोर्ट लिया था, उसके बाद इधर, उसके बाद इधर और इस जोन में भी। तो दोस्तों 4 से 5 बार इस share ने इसी जोन में सपोर्ट लिया है, इसलिए 1700 का लेवल kotak mahindra bank के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अगर बात आती है इस share में रेसिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो ये वाला जो जोन है, मतलब one thousand and eight, eighteen hundred twelve rupees का लेवल, ये लेवल इस share के लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, क्योंकि इस share ने इस जोन में रेजिस्टेंस फेस किया, फिर गिरावट, फिर वापस इधर रेजिस्टेंस फेस किया, गिरावट, इधर रेजिस्टेंस फेस किया, और अभी भी ये share इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस है 1812 रुपीज़ का लेवल, सपोर्ट है 1700 रुपीज़ का लेवल। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम देखें तो हमें एक रेक्टेंगल पैटर्न फॉर्म होते हुए दिखाई दे रहा है। तो एक सिंपल लॉजिक है, अगर ये share अपना रेजिस्टेंस ब्रेक कर देगा तो हम इस share में खरीदारी करेंगे, बाइंग करेंगे, और उसके बाद जो हमारे टारगेट्स रहेंगे इस share में वो रहेंगे 2000 रुपीज़ से लेके 2200 रुपीज़ तक के। और दोस्तों अगर बात आती है हमारे स्टॉप लॉस की, तो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा 1700 रुपीज़ का। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस share में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।